नौका बिहार पर शनिवार को सदर सांसाद रवी किशन ने बोजपूरी फिल्म ठीक है कि महुत का विदिवत पूजन कर और नारियल फोड़ कर शार्ट का शुबारम किया आपको बता दें कि इस फिल्म में दिनेश लाल जादो उसमी रहुआ और आमरपाली दूबे फिल्म में मुख भूमिका में है इस उसर पर सदर सांसाद रवी किशन ने कहा कि फिल्म निर्माता और निर्देशकों की पहली पसंद गोरकपूर बनता जा रहा है गोरकपूर में वरतमान में कई फिल्मों और वेब सिरीज की शूटिंग चल रही है और आगामी दिनों में भी इनकी संख्या और बढ़ेगी उन्हें कहा कि गोरकपूर में शूटिंग होने से जनपत के लोकल कलाकारों को काम करने का मौका मिलेगा और उनकी परतिवा को फिल्म में दर्शाया जाएगा और फिल्मों की शूटिंग से तरा तरा के रोजगार को भी बढ़ावा मिलेगा इस उसर पर भोजपूरी फिल्म अभीनेता दिनेश लाल जादो उसने रहुआ व भोजपूरी फिल्म अभीनेता आमरपाली दूबे सहीद फिल्म के डारेकटर व प्रोडिसर उपास्थित रहे इस समद में गुरकपुर ने उससे बात करते हुए सदर सांसा दरीकिशन तथा बहुत पूरी फिल्म अभी नेता दिने इसलाल जादो और उसने रहुआ ने कहा निदिश तुम वीडियो ले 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 ना वीडियो के साथ फोटो फोटो बहुत लोग है भी लप लावम अशिकों यापती ज़स प्राइन से लोग मिलते रहें गें हां है काई ज़ी रहें दुट ज़े परें आखते हुए हुआ है वस्ते टेड़ा रखा क्या जा जालम शानसे मंत्र पढ़ दी जेगा प्रात पति विच्चवो नमो नमा न महा संभावायचा मायो भवाय चा नवः सनकाराय चा मयस्काराय चो दभवे नवः वाः व्या मुत दे नवः जाते अ रुदसी वाता नूर गोरा पाकाज निथ यानस्तनवा संत मया इरि संता विचा कसी ही अम तु 냥 किनि भुद्वप्रशीदा परमेश्वरी दंगलपदय नमाँ परम्माद्य नमाँ गुरुकों रकस्षनातकी नमाँ पारवधी पदे हारा। लॉक बॉकल्क बॉक्बस्तर हो फिल्म फिल्म जल्दी कम्प्लीक्ष्ट वो जा बढ़िया जा संतोष में श्रावन बं बं तुमाँ ला आके वुंगे वूले ला बढ़िया नारियल तूटा यार तुम्हारा बहुत ही अच्छा लग रहा है और यह अब लोग अब लोग अब लोग अब लोग अब लोग चलेंगे तुम्हों नगातार फोटो 25-35 खीशना है किकैंत इनका शूज लाओ नाइmons लाओ नाइन making के तुम्हें पडूशना नारे लोगो में नारे भीष मेंगे котором कव् 느ॉषर हां गवाँ मिद्सार को की आरे ला किसी अज्से को पकड़ा देजिया DAY जब तो पैने में गए मेच एही काम सै blijड़ी कि अच्छ पसी अगर करें और अब तुम चाहर बगट कर देख और हमलोग तुम चुनों एसा इधर आ इधर खाले आए यह अधर तक बहु रहे हैं और अगी अधर तक बोल क्या बागे अवागी इसा नहीं डिरेक्टर है ना दो गया शुटिंग में डिरेक्टर रही तो दिरेक्टर डिरेक्टर लिए दूनो पिछे अड़ जाना भईया जाकिर भाई, मास्क मेरा सबार कर लगा रेडि दिरेसी एक सेल्पी कर ली जो बेस ना इसी बस हाट मिल रहा है ना फोड़ा पीछे जा बिच्वा में आवा वार जा पीछे जा ये से बैस ये फिल्म का नाम ठीक है और ये दिनेश बाबू सुपर जैसे जूबली स्टार इनको कहा जाता है निरवा जी गोरकपुर की धरती पर है और उनके साथ सूपर स्टार और सबसे अच्छी बाद है कि आमरपाली दूबे गोरकपुर की है तो ये आज सबसे ज़्यादा प्रसंद आमरपाली दूबे है कि गोरकपुर की माटी ये धरती जहां से उनका जुड़ा हुए वहाँ भुजपुरी फिल्म जहां पे यहां की भुज़ यहां के सिनमा हॉल ने इन्हों के ब्लॉक्बस्टर फिल्मों को देखा है कई-कई हफते उसी धर्ती पर इलोग शूटिंग कर रहा है और यह बहुत खुशी की बात है और संतोष मिश्रा जो ब्लॉक्बस्टर फिल्में हमारे साथ दिये दिनेश बाबू के साथ भी लास दिये काशी अमरनाथ हम लोग थे साथ बहुत सारी फिल्में दी देवरा बड़ा सता और अंगिनत फिल्में इन्होंने दिनेश बाबू के साथ भी दी पटना से पाकिस्तान वो डिरेक्ट कर रहा है इसको प्रिडूसर यंग लड़के क्या नम है आपका सुधांशु शेकर तो आप कहां के हो छपरा के बाड़ा नहीं तो ये लोग है एक पूरी यंग टीम है और ये फिल्म एक पंदरा दिन के शेडूल पर गोरखपूर आई है गोरखपूर के सारे भव ये लोकेशन आज ये लोग नौका विहार में जो पुझे महराज जी का सबसे फेवरिट स्थान है आज ये वहाँ पर शूटिंग होगी गाने की दिलिप मिस्त्री बहुत बड़े कोरिग्राफर है वो आए है पिक्चराइज करने और ये दैनिक जागरेंट के हमारे ये फेवरिट फोटोग्राफर भी आ गया है जो कि छाय में नाई भी आ गया है कि पूरा नैशनल लिउस तहार हो जाई हो क्योंकि हम चाह रहे हैं कि पूरा उत्तर प्रदेश और महारास्त्रा में सब लोग आए गोरकपुर शूटिंग करें और हम लोग चाह रहे हैं कि फिल्म सिटी जैसे पुज्य महाराजी ने परसर अनाउंस किया उसकी शुरुवात हो गई है तो आद दिनेशलाल यादो निरगवा यहां शूटिंग करें अक्षे कुमार लखनव में या युद्या फिल्म की शूटिंग की शूटिंग करने आ रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि पूरा माहौल एक दम गर्माग इलबा और सब लोग चाहत रड़न की नया रोजगार मिले युवाओं में बहुत सारे रवी किशन बहुत सारे दिने जी जी बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं मैं अपने बड़े भीया आपके गoryक पूर के सांसरत बड़े भीया रविक शुम जी और सबसे बड़ी बात ये है कि गoryक पूर की धर्ति वह धर्ति है जहां से मैंने फिल्मों में अपने शुरुआत की थी शलत मुसाफिर मो और इतना अश्रबात प्यार मिला कि मैं यहां तक अभी आया हूं तो एक बार फिर से मौका मिला है गोरगपुर की धर्ती में शूट करने का और जब हम लोग पहले भी आये थे तो कई बार यह बात कह भी रहे थे कि बड़ा अच्छा होगा जब हमें यहां मौका मिलेगा हमें सहुलियत से कर दिया है कि हम लोग बड़ी आसानी से यहां शूट करने के लिए जो है आ चुके हैं और शूटिंग आगे भी जो भी रहेगी वो हम यहां करेंगे